जी नमस्कार, स्वागत है आप सभी का adhyayan mantra के YouTube Channel पर। मेरा नाम rohit vaidwan, आप हैशटैग बच्चापार्टी, कुल मिलाकर adhyayan mantra। हो सकता है आपको ये लगेगा वीडियो का जो थंबनेल है वो ctet की कीमत क्या है, तो ज़ीरो है। हाँ, मैं अगर इस बात को आज थोड़ा बहुत जस्टिफाई करने की कोशिश करूँ ज़ीरो है, तो क्योंकि हमें लगता है कि हमने ctet को कभी अहमियत ही नहीं दी, हम इसे ज़ीरो समझ लेते हैं, क्या है ctet क्या नहीं है। लेकिन ctet वो तैयारी का बेसिक था जो जब आया था ना तो सच में मानिए कि इससे बेहतरीन कुछ नहीं था। और इसे कराने का जो प्रोसेस, जो पहले डेढ़ घंटे का पेपर हुआ करता था, साल में दो बार टाइम पे आता था, उसके बाद इसे फिर उसको ढाई घंटे का बनाया गया, फिर उसके बाद ऑनलाइन आया, मतलब जितने भी एक्सपेरिमेंट हम कर सकते थे वो करना। लेकिन आज की वीडियो में क्या है, इस वीडियो को आप अंत तक देखिए और जब आप इसे अंत तक देखेंगे तो मैं आपके सामने कुछ सच्चाई रखना चाहता हूँ, जिसको लेके हमें लगता है कि जब हम इस बात को लेके सीरियस होते हैं तो हमारी आ, कितनी सीरियसनेस है इसके साथ और कितनी वैल्यू। अभी जब ctet का पेपर लीक हुआ तो उस पेपर लीक होने के बाद मैंने एक वीडियो बनाई और मुझे लगता है कि सबसे पहले जब मेरे पास आया तो मेरा दायित्व बनता था, और इस बात से मैं बिल्कुल, चाहे मेरे खिलाफ कोई आता है या नहीं, मैंने सुना है कहीं पर न्यूज़ में हमारे खिलाफ कुछ चल रहा है या कुछ चैनल हैं जो ये बता रहे हैं कि हमने ये खबर क्यों बताई, इससे क्या ही फ़र्क पड़ता है कि बच्चे तैयारी करने। देखिए, आप फ़र्क पड़ता है और फ़र्क कैसे पड़ता है, मैं I will justify कि ये फ़र्क क्यों पड़ता है। अभी आज तेईस जनवरी है, तेईस जनवरी जिसे हम याद रखते हैं सुभाष चंद्र बोस के, अगर सुभाष चंद्र बोस जी ने ये ना सोचा होगी फ़र्क पड़ता है कि ये देश ना जो गुलामी सह रहा है, फ़र्क पड़ता है इसलिए वो देश से बाहर गए, और फ़र्क पड़ता है कि वो इंसान जिसने देश के लिए लड़ा आज वो कहीं है भी नहीं, किसी को पता ही नहीं है कि जिंदा है, तो फ़र्क पड़ता है और फ़र्क पड़ना भी चाहिए, और फ़र्क नहीं पड़ता तो ये ctet की साइट होती है जो हर बार अपडेट होती है। अगर आप उसकी इन्फॉर्मेशन बुलेटिन में जाते हैं तो यहाँ इन्फॉर्मेशन बुलेटिन के साथ जाएंगे तो फ़र्क पड़ता है कि क्यों अपडेट नहीं होता। फ़र्क पड़ता है इस बात के साथ कि जब ये हर बार होता होगा तो अगर हम लेटेस्ट चेक करते हैं तो हमारे पास जुलाई का दिखता है, चलो कोई बात नहीं वो भी दिखता है। अगर ये फ़र्क पड़ता है तो जुलाई दो हज़ार तेईस को अगर आप उठाएंगे, जब एग्जाम चल आपका चलता है, कंडक्ट होता है, जिसमें एनईपी आता है, एनईपी ट्वेंटी ट्वेंटी से सवाल आते हैं, फ़र्क पड़ता है कि आपने उससे रिलेटेड सवाल ही नहीं दिए, फ़र्क पड़ता है ये बात के साथ आप पैसे लेते हैं और सब कुछ होता है। और उसके बाद फ़र्क इस बात से भी पड़ता है कि जब आप उसके सिलेबस को देखने जाते हैं तो सिलेबस अगर आप मेरे सामने देखेंगे तो जो दो हज़ार ग्यारह में आया था वही रहा, और अगर फ़र्क पड़ता है तो जो इस सिलेबस में होता है तो उससे रिलेटेड क्वेश्चंस भी बाहर आ जाते हैं। ये तो एक ऐसी चीज़ है जो मैं इस पर वैसे नज़र डाल रहा हूँ, लेकिन अब सवाल सबसे बड़ा आता है इस पर बच्चों के साथ क्या फ़र्क पड़ता है। तो फ़र्क इस बात के साथ पड़ता है कि जहां पर अगर आप देखने की कोशिश करेंगे तो शायद कुछ वीडियो बनाने के बाद किसी ने कहा कि ये एक एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया ही तो है, आप इसमें पास हो जाओगे, या आपको क्या पता था कि पेपर के दौरान ये पेपर जो है आपके भाई लीक हुआ नहीं हुआ। बात लीक होने की है ही नहीं, बात यह कि जिस एग्जाम के फॉर्म के हमसे हजार बारह सौ रुपये लिए जाते हैं, अगर वो लीक हो जाता है तो dsssb जैसा जो पेपर में या तो लड़कों से सौ रुपये लेता है या वुमेन से नो फीस लेता है, उसका पेपर तो लीक नहीं होता। वो भी तो सिक्योरिटी रखते हैं, वो भी तो, और ऐसा नहीं कि सिक्योरिटी ऑनलाइन ऑफलाइन हर जगह सिक्योरिटी रहती है उनकी। इसके अलावा अब अगर बात करते हैं कि जिन्होंने पैसे दिए हैं और जिन्होंने इस पेपर को लीक करा दिया है, अगर वो कहते हैं उनके पास होने से क्या फर्क पड़ेगा, सोचिएगा जो इंसान CTET को पास करने के लिए पेपर दे, पैसे दे सकता है, जहां उसे नौकरी नहीं मिलनी, तो जिस दिन dsssb या केंद्रीय विद्यालय का फॉर्म आएगा तो आपको क्या लगता है वो चुप बैठा रहेगा? और चलो अगर वो नहीं भी देगा तो एक बात बताओ, जिस बच्चे ने CTET को अपनी ईमानदारी से अपनी मेहनत से पास किया होगा, क्या जब <coughs> वो dsssb का पेपर फॉर्म देने जा रहा होगा तो उसके उसमें कंपटीशन के तौर पर कुछ लोग ऐसे नहीं बैठे होंगे जो पेपर लीक करा के वहां बैठे होंगे? क्या कंपटीशन नहीं बढ़ेगा? आज पौंडीचेरी का एक वो आया है नोटिफिकेशन जिसमें लिखा है कि 20% वेटेज ऑफ CTET मार्क्स, तो क्या फर्क नहीं पड़ेगा? क्या CTET जीरो है? इसका मतलब ये कह देना कि CTET की वैल्यू नहीं। और आप एक बात समझिएगा, जब सरेआम न्यूज़पेपर में आ गई है, सब जगह आ गई होगी, तो क्या ये वेबसाइट जो चीनी चीनी चीजों पर इंफॉर्मेशन दे देते हैं, क्या इन्हें ये नहीं बताना चाहिए था बच्चों को कि हाँ ऐसा कुछ हुआ है? और अगर उन्हें लगता है नहीं कुछ हुआ तो भी बताओ। इस इंफॉर्मेशन पर अगर आप जाएंगे तो अगर इसके होम पर जाते हैं, जब ये इंफॉर्मेशन दी जा सकती है, करेक्शन विंडो है, पब्लिक नोटिस आ गया, पेपर बदल गया, इंफॉर्मेशन नोटिस जनवरी वाला ये बुलेटिन वाला आ गया, तो अगर ये चलता रहता है तो इसके बाद भी अगर आप यहाँ देखेंगे तो ये न्यूज इवेंट में जब वैलिडिटी बता सकते हैं, जब ये वाली बता सकते हैं कि ऑनरेबल कोर्ट का डिसीजन आ गया है, पेपर टू वाले जो बच्चे हैं वो पेपर वन के फॉर्म को नहीं भर सकते, मतलब जिन्होंने बीएड किया है दे आर नॉट एलिजिबल. जब सब कुछ बताया जा सकता है तो ये क्यों नहीं बताया जा सकता कि पेपर लीक हुआ कि पेपर लीक नहीं हुआ? याद रखिएगा, जिन लोगों को ये लगता है कि पेपर लीक होने से और आपके नब्बे नंबर आ जाने से, तो आज तो आपके नब्बे नंबर से पास हो जाओगे, लेकिन अगर आज इस पर किसी ने सवाल नहीं उठाया तो याद रखिएगा वो जो पास हुए हैं, CTET में कहता हूं नाइन्टी लाओ, अपनी मेहनत से लाओ, लेकिन जिस बच्चे ने बेचारे ने मेहनत की थी, अरे दो ऐसे टीचर होते हैं जो बेचारे रात रात भर पढ़ाते हैं, जो मैराथन तैयार करते हैं, छोड़ दीजिएगा हम क्या, हमारे अलावा भी बहुत सारे टीचर हैं जिन्होंने इतनी मेहनत करी है, इतनी मेहनत करके पूरा का पूरा क्या है भाई वीडियो बनाते हैं, और वीडियो पर आप लोग क्या कह देते हो कि व्यूज नहीं। आप गवर्नमेंट सोचो, इस बुद्धि को आप खोलिएगा और ये सोचेगा कि जहां आप CTET को बोल रहे हैं लीक होने से कोई फर्क नहीं पड़ा, फर्क पड़ा है, और फर्क इस बात के साथ पड़ा है कि हम आगे टीचिंग की जॉब के साथ वहां घुसते चले जा रहे हैं जहां पर कंपटीशन बढ़ता चला जाएगा, और वो कंपटीशन इसलिए फर्क डालेगा क्योंकि इतने सालों में वैकेंसी नहीं। kvs चार सालों बाद आया था, आपने देखा अगर उसमें से बीएड स्टूडेंट भी निकले हैं तब भी मेरिट कहाँ गई थी, फर्क पड़ा था। अगर आप इस बात को लेके चलेंगे, अगर ये आज आप नहीं बोले तो याद रखिएगा ये लगभग आधी से ज्यादा दुनिया इस बात को जानती थी जब मैंने वीडियो बनाई थी, और मैं खुले में कह रहा हूं जिसको जो करना है, क्योंकि मैंने ईमानदारी से बनाई थी इस बात। जब आपने kvs पर बात, kvs के बारे में भी पता चला था कि पेपर लीक हुआ, आपने देखा था कि कैसे रोल पांडिचेरी जाके या पुडुचेरी या पता नहीं कहाँ कहाँ जाके बच्चों ने पेपर दिया, उनके जो नंबर 160, 170, 175 आए थे, आप उनसे भी लेकिन कुछ नहीं हुआ। सोचिएगा जब हमें पता चला कि आंसर गलत थे तो हमारे अकाउंट में चुपके से पैसे आ गए, लेकिन हमें ये नहीं बताया गया कि कौन से आंसर गलत। एक बात तो यहाँ तक लास्ट में आई, फर्क इस बात के साथ कि एक सेंटर पर से पूरा का पूरा सेंटर से एक दिन के बच्चों का एक भी इंटरव्यू में रिजल्ट नहीं आता, लेकिन कोई कदम। अब आप सोचेंगे कि जब मैं इस बारे में बात, बात बोलता हूँ तो अभी देखो कुछ वीडियोज आ जाएंगी। देखिए हम लोग ना एक दूसरे के साथ काम करें ना करें, लेकिन हम दूसरे एक दूसरे के साथ बच्चे को साथ देने की कोशिश करें। हम एक दूसरे को और क्रिटिसाइज करते रहेंगे कि ये करना वो करना, तो एकता ना आपके याद रखिएगा कि वो एक कहावत होती है कि दो बिल्ली की लड़ाई में बंदर मजे ले जाएगा, और वही होगा। अगर हम टीचर इस बार साथ नहीं, पेपर लीक हुआ जब सर, मैं कह रहा हूं कि जब मेरे पास, भैया मैं खुले में कह रहा हूं कि मेरे पास साढ़े बारह बजे पौने बजे के आसपास पेपर था और मैंने चक्कर काटे थे स्कूल के इस बात को कंफर्म करने के लिए कि पेपर में सवाल यही आए नहीं आए। स्कूल में किसी ने घुसने नहीं दिया। तो बताओ जब मेरे को मेरे को वीडियो तैयार थी मेरी उस दिन पहले, क्योंकि मैं पहले अवेयर करूं, बट मैं इसलिए कंफर्म नहीं कर पा रहा क्योंकि मुझे ओरिजिनल पेपर का नहीं पता था। लेकिन जब पता चला तो मैं कैसे छुपा लेता ये बात कि मुझे नहीं पता था, मुझे पता चला था। बाकी देखिए एक बात याद रखिएगा, इस थंबनेल का जो मतलब है प्लीज याद रखिएगा, ये उनके लिए जीरो है जो मेहनत करके जाते हैं, क्योंकि वो मेहनत करके जाएंगे और आगे जब जाएंगे उन्हें पता है कि वैकेंसी इतनी चुन्नी भर सी वैकेंसी निकलती है, कितनी वैकेंसी निकलती है। इस बार की टीजीटी डी ट्रिपल एस की वैकेंसी पिछली बार के मुकाबले आधे से भी कितना कम है, और कंपटीशन देखिए कितना होगा। उसके बाद हर बार उम्र बढ़ जाती है फलाना, बस CTET हर साल दो बार आता रहता, हमारे पास वैकेंसी आती नहीं। अरे जब CTET आता है हज़ार बारह सौ फॉर्म ले जाते हैं, तो क्या सच में सीबीएसई को इस पर थोड़ी भी नज़र नहीं रखनी चाहिए थी? देखिए बाकी मैं किसी को बुरा तो नहीं बोलना चाहता, ना मैं इसके बारे में ये कहना चाहता कौन गलती गई, लेकिन मेरे दिमाग में जो सबसे बड़ी बात है वो यही है कि मुझे लगता है कि जो सच है वो पता होना चाहिए, और किसको फ़ायदा है किसको नुकसान। तो एक बात बता दूं, फ़ायदा इसमें किसी को नहीं होगा, सबको सिर्फ और सिर्फ क्या होगा, नुकसान। जो पास हो जाएंगे मेरे बच्चे उनके लिए कॉम्पिटिशन वैसा हो जाएगा कि उसे कुछ लोग ऐसे मिलेंगे जो फिर कहीं ना कहीं अगली बार पेपर को लीक कराने के। और सारे लोग गंदे नहीं होते, लेकिन ये अगर ख़राब है तो सोचेगा फिर उस खराबी के बाद आप कहाँ जाएंगे, कैसे जाएंगे। हो सकता है इस शब्द में मैंने कुछ किसी को बोला हो, अगर मेरी बात किसी को बुरी लगी होगी तो मैं माफ़ी मांगना चाहूँगा, लेकिन मैंने कोशिश की है सच्चाई बताने की। आपको अच्छा है बुरा लगे उसका आपकी समझ है, बट याद रखिएगा अध्यापक वो नहीं होता सिर्फ सिर्फ पढ़ाने का काम होता है, अध्यापक वो होता है जो स्कैफोल्डिंग में बच्चों का साथ देता है। उस वक्त में हम ये नहीं कह रहे कि पेपर कैंसिल करो, लेकिन आप ये बात सुनो, कोई बच्चा इस बात की कंफर्मेशन और सिक्योरिटी के साथ तो रहे कि यार एटलीस्ट CTET का पेपर तो लीक ना हो। मतलब CTET का पेपर लीक हो रहा है, आप समझिएगा CTET का पेपर लीक है, पेपर कैंसिल होना, लीक होना ये कोई भी नहीं चाहता, लेकिन अगर ये होता है तो उसके बाद हमेशा क्वेश्चन मार्क आ जाता है कि क्या इस पेपर की कीमत क्या है, जीरो है। अगर आपको लगता है कि मेरी बात सही है तो आप लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा, आपको लगता है गलत है तो आप अनसब्सक्राइब कर दीजिएगा। मैं बिल्कुल आप थैंक यू सो मच. जय हिंद, जय भारत, नमस्कार।